आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फाइनली आप सभी लोगों के डिमांड पे इस क्लास से हम लोग आपके पेपर फर्स्ट की शुरुआत करने जा रहे हैं और जो टॉपिक कवर करेंगे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा और ये न सिर्फ आपके इस सिलेबस के लिए बल्कि यानी इस एग्जाम के अलावा भी आपको यूपी टेट, सी टेट और गवर्नमेंट जॉब में इससे डायरेक्टली क्वेश्चन बनते हैं। ये जो पूरा पेपर है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, तो जितनी भी क्लासेज जाएंगे उसको एंड तक जरूर देखिएगा। इस पेपर का पूरा नाम है बाल विकास एवं सीखने की प्रक्रिया, जिसको इंग्लिश में child development and process of learning कहते हैं। हम जितनी भी क्लासेस लेंगे अपकमिंग डेज में वो सब बाइलिंगुअल होंगे, तो आपको कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं इस क्लास में हम लोग बाल विकास के अर्थ को, आवश्यकता और क्षेत्र को पढ़ेंगे। बाल विकास यानी चाइल्ड डेवलपमेंट, इसके मीनिंग, नीड और स्कोप को हम देखेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, बाल विकास दो शब्दों से मिलकर बना है, बाल और विकास। बाल का मतलब है बालक से, इंग्लिश में भी सेम हो जाता है child development, child plus development. तो चाइल्ड का मतलब आप सभी लोग समझते हैं, जब भी हम चाइल्ड या बाल की बात करेंगे तो इसमें बालक बालिका दोनों आ जाएंगे, ये ध्यान रखिएगा। अब हम लोग जान लेते हैं कि विकास का अर्थ क्या है, फिर उसके बाद हम लोग इसको और डिटेल से जानेंगे। ध्यान से एक बार मैं फिर से बता दूं, अगर आप इसको बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ लेंगे तो आपको फ्यूचर में कभी दोबारा पढ़ने की और परेशान होने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए, विकास का अर्थ होता है परिवर्तन का एक क्रम ही विकास कहलाता है। विकास एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है जो संसार के प्रत्येक जीव में पाई जाती है, यानी एक ऐसा यूनिवर्सल प्रोसेस है जो हर सजीव वस्तु में आपको देखने को मिलेगा। और विकास की ये प्रक्रिया जो है गर्भधारण से लेकर मृत्यु पर्यंत किसी न किसी रूप में चलती रहती है। ये सिर्फ जन्म के बाद या जन्म से ही नहीं बल्कि गर्भधारण समय से ही हमारे अंदर मनुष्य में या जितनी भी सजीव वस्तुएं हैं उनमें विकास देखने को मिलता है। जैसे आप इस बचपन के एक पिक्चर को आप देख सकते हैं इस बच्चे के, अब इसके अगर आप इससे तुलना करेंगे तो आपको बहुत सारे अंतर और इनके में परिवर्तन देखने को मिलेगा और यही परिवर्तन विकास है जो कि सभी जीवों में और हर, यानी ऐसा भी नहीं है कि सिर्फ यहीं पर, यानी ये हर जीव में अलग-अलग तरीके से देखने को मिलता है। इसकी गति कभी तीव्र होती है, कभी मंद होती है। मानव विकास का अब यहां से आपको समझना है, मानव विकास का अध्ययन मनोविज्ञान की जिस शाखा के अंतर्गत किया जाता है उसे बाल मनोविज्ञान कहा जाता है। यहाँ पे दो शब्द आएंगे। अभी जैसे हम लोग बाल विकास पढ़ रहे हैं, मानव विकास की जब हम लोग बात करते हैं तो ये आपके शैशवावस्था से लेकर यानी नवजात अवस्था से लेकर ये बुढ़ापे तक चलने वाला एक पूरा क्रम हो जाता है। लेकिन आप हमारे लिए जरूरी होता है बाल विकास, क्योंकि जब आप टीचर बनेंगे तो आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि आप जिन बच्चों को पढ़ा रहे हैं या पढ़ाने जा रहे हैं उनके बारे में आप कितना जानते हैं। तो मानव विकास का अध्ययन मनोविज्ञान की जिस शाखा के अंतर्गत होता है, जिस ब्रांच के अंतर्गत होता है, उसे बाल मनोविज्ञान कहा जाता है। पहले इसी सब्जेक्ट को बाल मनोविज्ञान के अंतर्गत पढ़ा जाता था, लेकिन अब मनोविज्ञान की ये शाखा जो है बाल विकास कही जाती है। क्यों कही जाती है उसको समझ लीजिए। जब हम बाल मनोविज्ञान की बात करते हैं तो इसका मतलब है कि बच्चे के सिर्फ मनोवैज्ञानिक यानी साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव को, साइकोलॉजिकल यानी मनोवैज्ञानिक पक्ष को ध्यान में रखते हैं। लेकिन जब बाल विकास कहा जाने लगा तो इसमें ढेर सारे पक्षों को हम जानने लगे। उसके भावात्मक विकास, सामाजिक विकास, सांस्कृतिक विकास, भाषाई विकास, इन सभी चीजों को देखने लगे। इसीलिए बाल मनोविज्ञान जो शब्द था वो धीरे-धीरे बाल विकास कहलाने लगा। तो ये आप लोग ध्यान से समझ लीजिएगा, एग्जाम में लिखने के लिए भी, वाइवा में बताने के लिए भी और अपनी जानकारी के लिए भी। मनोविज्ञान की ये नवीन शाखा का विकास जो है वो पिछले 50 वर्षों में सर्वाधिक हुआ है। मनोविज्ञान जो है आपको पता है, साइकोलॉजी का अगर मीनिंग एक लाइन में कहें, मैंने मनोविज्ञान बीएड की क्लास में पढ़ाया, अगर आप उसको देखना चाहें तो उसको देख सकते हैं चैनल पे। मनोविज्ञान का मतलब होता है व्यवहारों का अध्ययन, मनुष्यों का, पशुओं के व्यवहारों का अध्ययन ही मनोविज्ञान कहलाता है। और ये जो सब्जेक्ट बना, नया सब्जेक्ट आया, ये इसी साइकोलॉजी मनोविज्ञान की ही एक ब्रांच है जो कि पिछले 50 वर्षों में इसका सर्वाधिक विकास हुआ। इससे पहले आप लोग भी, आपके टीचर हो सकता है जो आपको पढ़ाते रहे होंगे, वो लोग नहीं पढ़े होंगे, लेकिन अभी वर्तमान में इसकी बात की जा रही है, आप सभी लोग देख सकते हैं। वर्तमान में बाल विकास के अध्ययनों में मनोवैज्ञानिकों की रुचि दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। प्रेजेंट में जितने भी जो टीचिंग रिलेटेड प्रोग्राम चलाए जाते हैं उस सब में ये अनिवार्य कर दिया गया है बाल विकास पढ़ना, साइकोलॉजी पढ़ना। अब हम लोग इसके अर्थ को जानते हैं, यहां पर चीजें और आपको क्लियर होती दिखेंगी। बाल विकास जैसा कि मनोविज्ञान की एक शाखा के रूप में विकसित हुआ है और अभी भी इसमें दिन प्रतिदिन विकास हो रहा है। ये एक ऐसा नया सब्जेक्ट है, अगर आपसे पूछा जाए कैसा सब्जेक्ट है तो ये एक प्रकार का नया विषय है जिसमें लगातार नई-नई चीजें जुड़ रही हैं, अभी भी नई-नई रिसर्च इसमें जुड़ रही हैं, तो इसलिए आप इसको नए सब्जेक्ट के तौर पे मान सकते हैं। इसके अंतर्गत अब बात आती है कि बाल विकास का अर्थ तो सर हमने जान लिया, अब ये बताइए कि इसके अंतर्गत पढ़ते क्या हैं, जानते क्या हैं, तो आप इसको ध्यान से समझ लीजिए। बाल विकास के व्यव-, बा, इसमें बाल विकास में बालकों के यानी बच्चों के व्यवहार, पहले उनके व्यवहारों को, स्थितियों को, समस्याओं को तथा उन सभी कारणों का अध्ययन किया जाता है जिनका प्रभाव बालक के व्यवहार पर पड़ता है। यानी हम लोग इस सब्जेक्ट में बच्चों में जितनी भी समस्याएं, चाहे वो उनके व्यवहार की समस्या हो, चाहे उनमें कोई स्थिति हो, जो भी सिचुएशन है, वो सब हम जानने की कोशिश करते हैं, क्रम को जानने की करते हैं कि कब बच्चे कौन सी चीज़ सीखते हैं और किस तरीके से बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से सिखाया जा सकता है जिसे लंबे समय तक याद रहे। यानी ये सभी कारणों को हम लोग इस विषय में पढ़ते हैं। वर्तमान युग में अनेक सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक एवं आर्थिक कारक मानव तथा उसके परिप्रेक्ष्य को प्रभावित कर रहे हैं। अभी प्रेजेंट में आप देख रहे होंगे, ये शुरू से रहा है कि हमारे सामाजिक कारण भी हमें प्रभावित करते हैं, सांस्कृतिक, राजनैतिक और आर्थिक कारण भी। परिणाम स्वरूप बालक जो भावी समय की आधारशिला होता है वो भी प्रभावित होता है। यानी यहाँ पर हम ये भी पढ़ेंगे कि कैसे कैसे किस तरीके से बच्चे गलत मतलब संगति में बच्चे किस तरीके से उन पे प्रभाव पड़ता है, यानी परिवार का प्रभाव क्या है बच्चों पे, विद्यालय का प्रभाव कैसे पड़ता है, ये सब कुछ इस विषय में आपको जानना होता है। अब बात आती है कुछ परिभाषाओं की, जो परिभाषाएं मनोवैज्ञानिकों ने दी है, जिसको आपको आप लोगों को समझना होगा और इसको थोड़ा बहुत आपको नोट भी करना होगा, याद भी करना होगा। पहली परिभाषा है क्रो और क्रो के अनुसार। क्रो और क्रो अगर इंग्लिश में आप लिखेंगे तो हालांकि आपको हिंदी प्रेफर करना है, यहाँ पे क्रो एंड क्रो ये पति पत्नी का टाइटल है, ये कंफ्यूज मत होइएगा। इनके अनुसार क्या है, सभी लोगों ने अपने अलग-अलग अपने पर्सपेक्टिव से परिभाषाएं दी हैं। ये कहते हैं कि बाल मनोविज्ञान वो वैज्ञानिक अध्ययन है जो व्यक्ति के विकास का अध्ययन गर्भकाल के प्रारंभ से किशोरावस्था की प्रारंभिक अवस्था तक करता है। यानी ये मानते हैं कि बच्चे के शैशवावस्था से, यानी शैशवावस्था की बात है, यानी नवजात अवस्था से लेकर वयस्कावस्था तक जितने भी विकास हैं उसका अध्ययन ही बाल विकास या बाल मनोविज्ञान कहलाता है। इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। जब इस मनोविज्ञान से जब नई ब्रांच निकली तो उसका नाम बाल मनोविज्ञान हो गया, ठीक है। बाल मनोविज्ञान जब आगे बढ़ा तो अब बाल विकास कहलाने लगा। तो अगर हम दोनों का भी प्रयोग करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। जेम्स ड्रेवर के अनुसार, अब दूसरी परिभाषा समझ लीजिए, बाल मनोविज्ञान जो है मनोवैज्ञानिक की वो शाखा है जिसमें जन्म से परिपक्वावस्था तक विकसित हो रहे मानव का अध्ययन किया जाता है। आप देखेंगे कोर में ये कहना एक ही चीज को चाहते हैं कि बाल विकास के अंतर्गत हम लोग ज्यादा फोकस करते हैं बच्चे के शैशवावस्था से लेकर उसके किशोरावस्था के बीच होने वाले सभी प्रकार के परिवर्तन को, उनके व्यवहारों में परिवर्तन, उनके सोचने में परिवर्तन, उनके भावों में परिवर्तन। इवन ये भी हम पढ़ेंगे इसमें कि बच्चे झूठ बोलना कब से स्टार्ट करते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग होगा।
आगे देखिए थॉम्सन की परिभाषा है, ये कहते हैं कि बाल मनोविज्ञान सभी को नई दिशा में संकेत करता है, यदि उसे उचित रूप में समझा जा सके तथा उसका उचित समय पर उचित ढंग से विकास हो सके तो प्रत्येक बालक एक सफल व्यक्ति बन सकता है। अगर आप टीचर बन रहे हैं और अगर आप टीचर हैं और अब बच्चे के बारे में आपको बहुत अच्छे से पता हो कि किस समय बच्चों को किस तरीके से पढ़ाना है, कब क्या ज्ञान देना है, उनकी समस्याओं को कैसे समझ समझना है, उनके व्यवहारों को देखकर आप कैसे गेस कर पाएंगे कि उन्हें क्या प्रॉब्लम है, और फिर आप अपनी चीज़ों को पढ़ाएं या उसके उपचार का काम करें, तब बच्चा एक सफल व्यक्ति बन सकता है, ऐसा थॉम्सन कहते हैं। अब एक इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है हरलाक के अनुसार। हरलॉक एक मनोवैज्ञानिक हैं, इनका डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग नोट करिएगा। आज बाल विकास के मुख्यतः बालक के व्यवहार, रुचियों और लक्ष्यों में होने वाले उन विशिष्ट परिवर्तनों की खोज पर बल दिया जाता है जो उसके एक विकासात्मक अवस्था से दूसरे विकासात्मक अवस्था में पदार्पण करते समय होता है। यानी ये कहते हैं कि कैसे बच्चों में, जैसे आप बचपन में आप सोचते हो कि हम बड़े होकर ये बनेंगे, इस तरीके से फिर आपके जब आप आगे पढ़ते जाते हो तो आपके विचार बदलते जाते हैं, कैसे आपकी रुचियां, आपके शौक, फिर उसके बाद आपके यहाँ पर देख सकते हैं लक्ष्य भी बदलते जाते हैं, आपका व्यवहार बदलते जाता है। बचपन में बच्चे बहुत रोते हैं, धीरे-धीरे वो रोना कम कर देते हैं। तो ये सब कुछ जो है, यानी एक अवस्था से दूसरे अवस्था में जो भी परिवर्तन है वो सब बाल विकास, बाल मनोविज्ञान के अंतर्गत पढ़ा जाता है। और जैसे यहाँ पे वहाँ बालक में है, यहाँ बालिकाओं का भी आप देख सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि <laughs> आप कहें कि सर सिर्फ बच्चों पे समझा रहे हैं, आप जिस पे समझना चाहें उस पे समझ सकते हैं। बाल विकास में ये, ये खोज करने का भी प्रयास किया जाता है। क्या प्रयास किया जाता है कि ये परिवर्तन कब होते हैं और क्या कारण है, और ये वैयक्तिक है या सार्वभौमिक है। जैसे हम यहाँ पर बाल विकास के अंतर्गत, अब ये मनोविज्ञान का विषय है तो इसके अंतर्गत हम ये भी खोज कर रहे हैं कि ये परिवर्तन क्यों होते हैं, बच्चे चिड़चिड़ापन उनमें क्यों आ जाता है, फिर बच्चे अकेले क्यों रहने लगते हैं, कुछ बच्चे इंट्रोवर्ट क्यों होते हैं, एक्सट्रोवर्ट क्यों होते हैं। साथ ही साथ क्या ये व्यक्तिक है, यानी ये अलग-अलग व्यक्ति का अलग-अलग प्रभाव पड़ता है, या यूनिवर्सल है, या सब में होता है। तो इस पे भी अभी खोज चल रही है, इस पे भी ढेर सारी थ्योरीज अभी आई हैं और फ्यूचर में और भी आएंगी। अब उपयुक्त परिभाषाओं में जितनी हम लोगों ने उपयुक्त परिभाषा ऊपर परिभाषाएं देखी उसके आधार पर क्या कहा जा सकता है उसको समझ लीजिए। ये कहा जा सकता है कि बाल विकास जो है मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसमें विभिन्न विकास अवस्थाओं में मानव के व्यवहार में होने वाले क्रमिक परिवर्तनों का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है।
ये अगर आप लाइन लिख देते हैं, आप लाइन बता देते हैं, तो ये वन ऑफ द बेस्ट और परफेक्ट डेफिनेशन होगी बाल विकास की। ये एक मनोविज्ञान की शाखा है, इसको आपको रटना नहीं है, कुछ कुछ वर्ड ध्यान रखना है कि पहले तो एक शाखा है, ब्रांच है, ये तो आप बहुत इजीली बता लेंगे। फिर विभिन्न विकास अवस्थाएं, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था में मानव के व्यवहारों में किस तरीके से परिवर्तन हो रहा है, उसका वैज्ञानिक अध्ययन यानी उसको साइंटिफिक स्टडी, उसी की साइंटिफिक स्टडी बाल विकास यानी Child Development कहलाती है। उम्मीद करता हूं ये इतना आपको अभी समझ में आया होगा। अब बात आती है कि सर इतना सब कुछ बता दिए आप, इसकी आवश्यकता ही क्या है? तो ऐसा तो है नहीं कि बिना आवश्यकता के हम लोग पढ़ेंगे, इसकी आवश्यकता बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत जरूरी है। अब आइए उसको जान लेते हैं। बाल विकास अनुसंधान का एक क्षेत्र माना जाता है, ये एक एरिया है, एक स्पेसिफिक एरिया है किसका? अनुसंधान का, जिसमें अभी भी रिसर्च चल रही है। बालक के जीवन को सुखी और समृद्धशाली बनाने में बाल मनोविज्ञान का योगदान प्रशंसनीय है। जैसे, कैसे ये प्रशंसनीय है, समृद्धशाली कैसे बनाता है, उसको आगे देखेंगे। मनोविज्ञान की इस शाखा का केवल बालकों से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष से संबंध है, जो बालकों की समस्याओं पर विचार करते हैं और बालक मनोविज्ञान की उपयोगिता को स्वीकार करते हैं। हालांकि अभी आगे हम लोग इसको देखते हैं। समाज के विभिन्न लोग बाल मनोविज्ञान से लाभान्वित हो रहे हैं, जैसे बालक के माता-पिता, अभिभावक, बालक के बालक के शिक्षक, बाल सुधारक और बाल चिकित्सक। कैसे लाभान्वित हो रहे हैं कि जब वो बच्चों के बारे में समझ पा रहे हैं कि इस एज में ये प्रॉब्लम होती है, इस एज में ये चीज़ें चाहिए, इस एज में बच्चों को क्या-क्या समस्याएं आ रही हैं, तो उस समस्याओं के आधार पर उपचार हम दे रहे हैं, उस समस्याओं के आधार पर उनकी समस्या को सुलझा रहे हैं। तो ये उनके लिए उपयोगी साबित हो रहा है कि बच्चे भी समझ पा रहे हैं कि हमारे गार्जियन, हमारे टीचर हमको समझ पा रहे हैं, हमारी फीलिंग को समझ पा रहे हैं, कुछ इस तरीके से। बाल मनोविज्ञान के द्वारा हम बालक के मन और उसके व्यवहारों के रहस्यों को भी भली भांति समझ सकते हैं। हर बालक अलग होता है, हर बच्चा, हर मनुष्य उसमें अलग, मतलब दो, कभी भी दो व्यक्ति एक समान नहीं हो सकते हैं, उनमें जरूर कुछ न कुछ अंतर और कुछ न कुछ विशेषताएं आपको देखने को मिलती हैं। बाल मनोविज्ञान हमारे सम्मुख बालकों के भविष्य के एक उचित रूपरेखा प्रस्तुत करता है, जिससे अध्यापक एवं अभिभावक बच्चों में अधिगम की क्षमता को सही विकास कर सकते हैं। जब आपको ये पता चल जाएगा कि इस एज में बच्चों को इस चीज़ से प्रॉब्लम है, या इसमें इनको चीज़ें समझ नहीं आती हैं, या इनको मदर टंग में यानी मातृभाषा में पढ़ाया जाए कि और अच्छे तरीके से समझ पाएँ, तभी आप उनकी लर्निंग, अधिगम का मतलब होता है लर्निंग को और प्रभावित और बढ़ा सकते हैं, उनकी कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं कि वो और इंटरेस्ट दिखाएं पढ़ने में।
उसके बाद किसी अवस्था में बच्चे की कौन सी क्षमता का विकास करना चाहिए, उसका उचित जो प्रयोग है वो अवस्था अनुसार विकास के प्रारूपों को जानने के पश्चात ही हो सकेगा। अगर आप ये जान लेंगे कि बच्चों में कब कौन सी स्किल आनी चाहिए या बच्चे कब किस सब्जेक्ट के लिए इंटरेस्टेड होते हैं, कब क्या जानने के लिए इंटरेस्टेड होते हैं, तभी आप उनके अंदर वो सारी चीज़ें आप उनके अंदर विकसित कर पाएंगे। उदाहरण के लिए एक बच्चे को चलना तभी सिखाया जा सकता है जब वो चलने की अवस्था हो या उसकी अवस्था हो चुकी हो, अन्यथा इसका परिणाम विपरीत हो सकता है। जब आप चाइल्ड साइकोलॉजी देखिए, जो मदर होती हैं, माँ होती है, वो उन्होंने साइकोलॉजी नहीं पढ़ी है, लेकिन जब अब वो देखती हैं कि बच्चा आठ दस महीने से लेकर दस माह से लेकर या बारह माह पंद्रह माह का हो गया है तो उसे चलाना सिखाती हैं। ये कब आपको पता चला होगा? ये सदियों से चला आ रहा है। जो लोग नहीं भी पढ़े हैं साइकोलॉजी वो भी जानते हैं कि बच्चों को कब चलाना सिखाना है, कब उनको खाना खिलाना सिखाते रहना है। ये सब साइकोलॉजी का एक हिस्सा है। अब बाल मनोविज्ञान की एक व्यवहारिक उपयोगिता ये भी है कि ये बालकों में समुचित निर्देशन के लिए व्यवहारिक उपाय बता सकता है। यानी ये ये भी बता सकता है कि हम निर्देशन के द्वारा बालकों की क्षमता और उनकी अभिवृत्तियों को उचित रूप से लाभ उठा सकते हैं कि कब बच्चों को उनके इच्छाओं को जान सकते हैं, उनके व्यवहारों को जान सकते हैं, ये सब कुछ। और अगर कोई दो, दोष है, अगर उनमें कोई ऐसी प्रवृत्ति है तो उसका हम निराकरण भी कर सकते हैं, उसको दूर भी कर सकते हैं। तो ये इसलिए बहुत जरूरी हो जाता है। उसके बाद आगे आप देख सकते हैं, निष्कर्ष रूप से ये कहा जा सकता है कि वर्तमान समय में बाल मनोविज्ञान अत्यंत आवश्यक है और बाल मनोविज्ञान के बिना मनोविज्ञान विषय अधूरापन लिए रहता है। यानी जब तक एक टीचर मनोवैज्ञानिक रूप से नहीं सोचेगा या वो साइकोलॉजिकली या साइकोलॉजी नहीं पढ़ा होगा, चाइल्ड साइकोलॉजी, बच्चों को सही ढंग से नहीं समझ सकता है और बच्चों को सही ढंग से नहीं पढ़ा सकता है। इसीलिए आप लोग जानते होंगे कि यूपी टेट, सी टेट की एग्जाम में, सुपर टेट की एग्जाम में सीडीपी का अलग पोर्शन होता है, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी। ये इसीलिए ये आपसे उम्मीद की जाती है, देखा जाता है कि आप सीडीपी कितने अच्छे से आप जानते हैं और तैयार है। अभी हम लोगों ने बाल विकास के अर्थ और आवश्यकता को पढ़ा है। अगली क्लास में हम लोग इसके क्षेत्र को पढ़ेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होगा। ये पहली क्लास है तो हम सोच रहे हैं छोटे लेंथ की हो जिससे कि आप लोग कंप्लीट देखें। और आगे हम लोग जो टॉपिक कवर करेंगे उसको शॉर्ट में जान लीजिए। इसकी अवस्थाओं को पढ़ना है अभी हम लोगों को, फिर शारीरिक विकास, मानसिक विकास, संवेगात्मक विकास, भाषा विकास, सृजनात्मकता क्या होती है, व्यक्तित्व क्या होता है यानी पर्सनालिटी, उसके अर्थ और प्रकार, ये सब कुछ जो है आपको PDF मिल जाएगा, आप ऐप में इसको देख पाएंगे। और आगे की क्लासेस में अब हम लोग इसके आगे की चीज़ों को और बेहतर ढंग से, विस्तृत ढंग से जानने की कोशिश करेंगे। उम्मीद करता हूँ ये क्लास आप सभी लोगों को समझ में आई होगी, पसंद आई होगी। अपकमिंग डेज में जो भी क्लासेज जाएंगी उसको एंड तक देखना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching.